गर्भावस्था के समय सही प्रकार से भोजन करना माँ और उसके होने वाले बच्चे के लिए बहुत ज़रूरी है। गर्भ में पल रहे बच्चे का शरीर माँ के द्वारा खाए गए भोजन से ही बनता है। अगर माँ गर्भ के दौरान उचित भोजन खाती है तो उसका बच्चा स्वस्थ रहता है और बच्चे को जन्म देने में माँ को कोई कठिनाई नहीं होती। जन्म के बाद माँ का स्वास्थ्य भी जल्दी ठीक हो जाता है। बच्चे को दूध पिलाने वाली माँ के लिए यह आवश्यक है कि वह सही भोजन करे, क्योंकि बच्चे के लिए पौष्टिक तत्व माँ के खाए हुए भोजन से ही दूध में आते हैं। जब एक माँ बहुत कम खाती है या उसके भोजन में पौष्टिकता कम होती है तो उसके गर्भ में पल रहा शिशु स्वस्थ नहीं हो सकता। इसे कुपोषण कहते हैं और यह माँ और बच्चे दोनों के लिए ही हानिकारक है। अगर माँ का पोषण ठीक नहीं होता है तो उसमें कम शक्ति होती है और वह जल्दी बीमार पड़ जाती है। यूँ तो गर्भावस्था में माँ का वज़न बढ़ना सामान्य है, किंतु अगर माँ का वज़न बहुत अधिक बढ़ जाए तो यह माँ तथा गर्भ में पल रहे बच्चे दोनों के लिए नुकसानदायक है। अगर माँ अधिक मात्रा में ज़्यादा तेल में पका हुआ खाना, बहुत मीठा खाना जैसे मिठाई, चीनी वाला शरबत, ठंडा पेय या फिर डिब्बे वाला जूस पीती है तो उसका वज़न आवश्यकता से ज़्यादा बढ़ सकता है, जो उसके और उसके शिशु के लिए अच्छा नहीं है। गर्भावस्था के दौरान अगर माँ अधिक मोटी हो जाती है तो उसमें गंभीर स्वास्थ्य समस्याएँ जैसे डायबिटीज़ और हाई ब्लड प्रेशर भी हो सकती हैं। कभी-कभी माँ के मोटापे से बच्चे को सामान्य तरह से जन्म दे पाना मुश्किल हो जाता है और ऑपरेशन करने का खतरा बढ़ सकता है। गर्भावस्था में अगर माँ अधिक वज़न बढ़ा ले तो बच्चे के लिए सही प्रकार से विकसित होना मुश्किल हो जाता है। बच्चा या तो समय से पहले जन्म ले लेता है या फिर स्वास्थ्य संबंधी जन्मजात समस्याओं के साथ जन्म लेता है, जिससे माँ के लिए उसकी देखभाल करना कठिन हो जाता है। माँ बनना बहुत महत्वपूर्ण और ज़िम्मेदारी का कार्य है और यह सच है कि बच्चे के जन्म होने से पहले ही माँ अपने परिवार को स्वस्थ बनाने की क्षमता रखती है।